Hey guys, this is boy Aman Dhattarwal और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं time table के बारे में। अगले 10 से 15 मिनट यार आप सभी लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली हैं। मेरे पिछले 4 से 5 साल का यार जितना भी एक्सपीरियंस रहा है बच्चों के साथ रह के, साथ में मेरी खुद की यार स्टूडेंट लाइफ जब मैं इलेवन ट्वेल्थ के अंदर था या कॉलेज जब मैंने इंजीनियरिंग करी, इंजीनियरिंग आपको इंजीनियरिंग सिखाए ना सिखाए ये ज़रूर सिखा देता है कि कम समय में ज़्यादा कैसे पढ़ना है। 8 सेमेस्टर में आप 40 सब्जेक्ट यार निकाल रहे होते हो, बहुत सारे पेपर होते हैं। और साथ में यार यहाँ पे अपनी कक्षा टीम में जितने भी बंदे जिन्होंने बड़े बड़े कॉलेजेस फोड़े हैं या फिर कंपनियां फोड़ी हैं, चाहे आपका जी सॉक हो गया, गूगल हो गया, माइक्रोसॉफ्ट वगैरह होगी, तो उन सबके यार इसके अंदर इनपुट है। मैं चाहता हूँ कि आप एक कॉपी पेंसिल लो, ठीक है, विदाउट स्किप किए। पहली चीज़ के साथ स्टार्ट करते हैं यार नाइट वर्सेस डे, कि क्या हम दिन में पढ़ें या रात में पढ़ें। अब यार यहाँ पे आपके सामने जो मनुष्य खड़ा है ये वो व्यक्ति है जो पिछले 4-5 साल में शायद ही कोई ऐसी रात रही होगी जब मैं सोया होऊंगा। मैं पूरे टाइम रात में ही काम करता हूँ, दिन में हो रहा होता है कि यार चलो ठीक है रेस्ट ले लेते हैं। पर फिर भी मैं आपको बोलूंगा कि अगर आप class 12th तक के स्टूडेंट हो, टेंथ इलेवन ट्वेल्थ वाले अगर आप बच्चे हो, तो जनाब आपको रात को पढ़ाई नहीं करनी है। अगर आप मैक्स टू, भैया यार ये सेट नहीं हो रहा भैया, आप मेरे को समझ नहीं पा रहे हो, ट्रस्ट मी मैं आपको समझ पा रहा हूँ, मैं आपके पेरेंट नहीं हूँ जो आपको ताना दूंगा, रीज़न देता हूँ मैं इसके पीछे। यूजुअली यार हम अपना डिनर करते हैं 9, 9:30, 10 बजे तक। अब होता क्या उसके बाद आप 10 से 12 1 बजे तक बहुत अच्छी पढ़ाई करते हो, क्योंकि यार घर में थोड़ी शांति वांति होती है, रात का सा समय होता है। मम्मी 1 बजे आती है बेटा सो जाओ, आप बोलते हो नहीं मम्मी मैं थोड़ी देर बाद सो जाऊंगा। पर जैसे ही एक डेढ़ बजता है, 3 घंटे हो चुके हैं, आपको दोबारा भूख लगनी स्टार्ट होती है और मम्मी सो चुकी है तो आप किचन के अंदर जाते हो कुछ खाने के ढूंढने के लिए, आपको मैगी वैगी मिलती है, आप आधा घंटा यार उसमें लगाते हो, बनाते हो, रेडी होती हो, फिर सोचते हो यार अकेला क्या खाऊंगा, ऐसा करता हूँ कुछ मूवी वगैरह खोल लेता हूँ, टीवी शो खोल लेता हूँ। होता क्या थोड़ी देर में मूवी आपकी मैगी खत्म हो जाती है, मूवी अभी भी चल रही है। अब वो डोपामीन यार आपका किक स्टार्ट हो चुका है और अब किताब कौन पढ़ेगा, पता चला हमने 2 बज गए, 3 बज गए, 4 बज गए, 4:30, 5 बज गए और आप अभी तक उस टीवी शो को देखे जा रहे हो। और ये चीज़ यार हम सबके साथ होती है। और यार मम्मी हमारी होती है नहीं हमारे ऊपर नज़र रखने के लिए, फिर हम लेट उठते हैं दिन में 9 10 11 बजे, मम्मी हमें डांटती है कि तूने अपनी पहली क्लास मिस कर दी, एक नेगेटिविटी के साथ दिन आपका स्टार्ट हो रहा होता है। और यार वो चीज़ बहुत ख़राब है और ये सब चीज़ आप शायद रिलेट भी कर पा रहे होगे। वहीं पे यार अगर आपको रात को पढ़ाई करनी ही है तो रात को 1 बजे तक कर लो मैक्स टू मैक्स, या फिर जल्दी सो जाओ रात को 10 बजे और सुबह आप 4-5 बजे उठ सकते हो, वो रात का टाइम आपको सुबह मिल जाएगा। तो यार ये दो आपके स्ट्रक्चर हो सकते हैं, या तो 1 बजे सो जाओ या फिर सुबह 4-5 बजे उठ जाओ सुबह रात को जल्दी सो के। दूसरी चीज़ यार जो सबसे बड़ी है, जो कि आजकल बच्चों का काफ़ी ज़्यादा पूरा रिदम और मैं बोलूँगा कंसिस्टेंसी और डिसिप्लिन ब्रेक कर रही है, वो है सोने का टाइम। ये एक फैक्ट है यार, कभी हम 10 बजे सो जाते हैं क्योंकि हमारी थकान ज़्यादा है, कभी हम 12 बजे सो जाते हैं, कभी हम 2 बजे सो रहे हैं, कभी हम रात को सो ही नहीं रहे, कभी हम दोपहर में सो रहे हैं। तो होगा क्या यार, आपका 2-3 दिन तो आपको लगेगा कि यार मैं सिर्फ 4-5 घंटे सो रहा हूँ या 5-6 घंटे सो रहा हूँ, अच्छी पढ़ाई चल रही है, पर तीसरे दिन आप फिर पता चला हम तेरह चौदह घंटे सो रहे हैं, वो चीज़ नहीं करनी है। और घंटों से अभी मैंने आपको यार एक important point, as a student आपको एटलीस्ट सात से आठ घंटे की नींद ज़रूर लेनी है। छः से कम तो यार बिल्कुल नहीं जाना। वो बच्चे मत बनना कि यार मेरे को चार पाँच घंटे ही पढ़ाई लेनी है, नहीं, आपको यार आज के दिन दिमाग का इस्तेमाल करना है, जो चीज़ें पढ़ रहे हो वो चीज़ें रिटेन रहें, एटलीस्ट सात से आठ घंटे की हमारी नींद जा रही हो। सेकेंड चीज़ आते हैं यार फर्स्ट आवर। फर्स्ट आवर का मतलब ये है कि आपका दिन का जो पहला घंटा है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और उस टाइम आपको सोशल मीडिया को बिल्कुल भी समय नहीं देना है, ना किसी स्क्रीन को समय देना है। भैया हमारी ऑनलाइन क्लासेस चलती हैं तो कोशिश करो थोड़ा पहला उठे, और ऑनलाइन क्लासेस फिर भी चलो ठीक है आप अटेंडेंस मार्क करते हो। मैं चाहता हूँ यार ये एक घंटा आप अपने खुद को दें, खुद को इन द सेंस, चाहे आप अपना टेबल पे बैठ के यार पढ़ ही रहे हो या शुरुआत में आपने दिन में जैसे ही खड़े हुए पाँच मिनट के लिए आप धूप में बालकनी में चले गए, अगर सुबह चार पाँच बजे उठ रहे हो तो सीधा अपना टेबल कुर्सी पे जाके बैठ गए, पर वो एक घंटा यार आप किसी भी डिवाइस के साथ कनेक्टेड ना हो। कभी कभी देखा यार पाँच छः घंटे आप, पाँच छः महीने आपको पिछले पता ही नहीं चला कैसे बीत गए, क्योंकि कब देखते ही नहीं यार हम कि कितना चल के आ चुके हैं, कितना दूर और जाना है, क्या मेरा रास्ता होने वाला है। ये एक घंटा बहुत ज़रूरी है। अगर सुबह जल्दी उठते हो कोशिश करो कि सनलाइट ज़रूर देखो, बहुत एक पॉजिटिव वाइब आपको आएगी कि यार पाँच दस मिनट चले गए, चाय वाय मम्मी ने बना दी और आप बैठ के मस्त धूप में बैठे हुए हो कुर्सी डाल के पाँच दस मिनट अगर पॉसिबल है तो, नहीं तो कोई बात नहीं, टेबल पे बैठो अपना सुबह सुबह। थर्ड यार आपका है long term time table. Long term time table का मतलब ये है कि यार आपको अगले अगले दो तीन महीने क्या करने वाले हो वो पता हो कि यार मेरा प्री बोर्ड आने वाला है, मेरा सेकंड प्री बोर्ड आने वाला है, अरे यार उसके बाद मेरा मेंस आने वाला है, उसके बाद मेरा बोर्ड एग्जाम आएगा, उससे पहले प्रैक्टिकल एग्जाम भी है, अच्छा फिर बोर्ड के बाद आपको दोबारा जेई नीट आएंगे, फिर मेरा एडवांस आ रहा होगा। तो जब यार आप ये चीज़ें लिख लेते हो, और लिख लेना इन द सेंस कि सिर्फ एग्जाम नहीं लिखने, डेट वाइज कि यार आज पच्चीस नवंबर है तो छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस एक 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 लाइन आपने दे दी, दो पन्ने पकड़ो और एक एक लाइन में एक एक डेट लिखो और लेख देखो कि यार मेरे पास हर सब्जेक्ट के लिए कितना समय है, और उसको बहुत प्रैक्टिकल रखा। अगर तुम्हारे मंडे टेस्ट हैं तो मंडे टेस्ट के आगे लिख कि यार ये मंडे टेस्ट होगा, इसके लिए भी मुझे पढ़ना होगा, ये बीच में प्री बोर्ड होंगे इनके लिए पढ़ना होगा, ये शादी है मेरी, शादियाँ तो भूल जाओ नहीं जानी, मेरे खुद की भाइयों की शादी यार हमने मिस करी, और कितने दोस्त मैं आपको बता सकता हूँ जिन्होंने यार अपने घर परिवार में कितने फंक्शन है वो छोड़े, छोड़ने पड़ेंगे आपको, सैक्रिफाइस मारना पड़ेगा। नेक्स्ट चीज़ के ऊपर आते हैं यार वन सब्जेक्ट। वन सब्जेक्ट मतलब काफ़ी बार यार हमारा यूँ होता है कि हम ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पढ़ रहे हैं तो पता चला चार पाँच दिन ऑर्गेनिक केमिस्ट्री चल रहा है, फिजिक्स का एक सब्जेक्ट पकड़ा तो तीन चार दिन फिजिक्स का वो सब्जेक्ट ही चल रहा है। बहुत खराब स्ट्रैटेजी, क्यों? ऑन द उस मोमेंट में तो बहुत अच्छा लगता है कि यार मेरे को सारी चीज़ें समझ में आ रही है, एक मोमेंटम बन रहा है, पर जो आपके बाकी सब्जेक्ट हैं वो सफ़र कर रहे होते हैं, आप उन्हें रिवाइज नहीं कर पा रहे हो, बहुत दिनों से टच नहीं किया उन्हें, राइट। पता चला एक सब्जेक्ट ही स्ट्रांग होता जा रहा है, दूसरे को आप फिर छू ही नहीं रहे हो। तो यार एटलीस्ट आपको दो सब्जेक्ट एक दिन में लेके चलने हैं। आप एक सब्जेक्ट को मेजर टाइम दे सकते हो, पर दूसरे सब्जेक्ट को एटलीस्ट एक से दो सिटिंग जरूर दो, राइट। सिटिंग का मतलब है एक sitting equal to two to three hours, right. Next चीज़ के ऊपर आते हैं रिवीजन। रिवीजन यार सबसे बड़ा यहाँ पे आप बोल सकते हो की प्लेयर है। हर बच्चा सिलेबस खत्म कर लेता है यार, फर्क बस इस चीज़ का है कि कौन बच्चा है जिसने एटलीस्ट पाँच से छः बार रिवाइज किया है। पेपर में आपको दो ही चीज़ें याद रहेंगी, या तो वो चीज़ जो आपने पेपर से एक दिन पहले पढ़ी है, या वो सब चीज़ जो आप पाँच छः बार पढ़ चुके हो।
टेन परसेंट रूल यार तीन तरीके रिवाइज करने के। पहला टेन परसेंट रूल, जब भी आप कोई भी चीज़ पढ़ रहे हो तो एटलीस्ट उसका दस प्रतिशत यार जरूर अपनी कॉपी के अंदर लिखें। उससे क्या होता है, हाथ की प्रैक्टिस होती है, हाथ को याद रहता है, राइट। और साथ में यार हम अपने सपनों की दुनिया में नहीं खोलते, ठीक है। अगर आप सिर्फ पढ़ रहे हो ना, पता चला हम कहीं और ही चले गए, दस मिनट बाद बीस मिनट बाद फोकस हमारा छूट गया। हाथ चलता रहता है तो मेंटेन रहता है। एंड ऑफ द डे आपको लग रहा होगा अरे यार इतने पन्ने पढ़ लिए आज तो काफ़ी अच्छी एक वाइब आ रही है। दूसरा यार फ्लैश कार्ड जरूर बनाना है। Flash card in the sense कि यार मैंने मान लो आप कहीं से भी आप नोट्स कर रहे हो, ठीक है, हमने भी दे रखे हैं, वो पंद्रह पन्ने के नोट्स हैं, पर जैसे ही आपने चैप्टर पढ़ लिया उसके बाद उन पंद्रह पन्नों की समरी आप एक पेज के अंदर बनाओ, उसको बोलते हैं फ्लैश कार्ड। और इस प्रोसेस के दौरान यार आपको सारे के सारे फंडे एक पेन में जब खुद लिखते हो तो वो बेस्ट रिवीजन होता है। कल को आप इसी का जब रिवीजन मारोगे तो ये बहुत सुपर फास्ट होता है, कहीं पे भी आप हो पाँच दस मिनट खाने के साथ भी उस फ्लैश कार्ड को रिवाइज कर सकते हो। थर्ड होता है फाइव टू सिक्स रिविजन आपको मारने, जिनमें एटलीस्ट आपने एक दो बार तो यार चैप्टर को ढंग से लिखा हो और बचे हुए रिविजन्स में आपने टेन परसेंट रूल को फॉलो कर रखा हो। नेक्स्ट चीज़ के ऊपर आते हैं यार, अब ये येलो वाली चीज़ है टू डू रियलिटी। हर दिन का यार आपको time table बनाना है कि यार मैंने क्या सोचा था कि यार मैं इतने बजे उठूंगा, ये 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 सिटिंग मारूंगा, और एंड ऑफ द डे बनाओ कि रियलिटी क्या थी, क्या मैंने वो वो करा। पता चला आपने बोला मैं आठ बजे उठूंगा या मैं तो सुबह चार बजे उठूंगा, ठीक है, और उठ रहे हो आप छः बजे, तो वो दो घंटे का लॉस हुआ। देखोगे आप कि अरे यार ये एक घंटा मैंने दोस्तों से बात करने में निकाल दिया, तो अगले दिन वो चीज़ हम रिपीट ना कर रहे हो। time table बनाते वक्त यार हमें यार एक डर लगता है कि यार मैं नहीं बनाऊंगा, क्यों? बस डर लगता है क्योंकि आपको अपनी सच्चाई दिख जाएगी, दिख जाएगा कि यार हम अच्छे से फॉलो नहीं करते। एक तो यार अगर आप अपना सत्तर से अस्सी प्रतिशत भी time table फॉलो कर पाते हो तो वो एक अचीवमेंट है, ठीक है। अपने आप को गिल्टी फील मत करवाओ। हमें यार गिल्ट फील आती है इसलिए हम time table बनाते नहीं है, पर वो गिल्ट फील ही तो हमें तो यार पुश करेगी। जो बंदा time table बना लेगा उसके नंबर आने ही आने हैं, ये एक फैक्ट है। सौ बंदे अभी देख रहे हैं, सिर्फ एक बंदा होगा जो कि time table वीडियो तो सब देख रहे हैं पर बना यार बहुत कम बंदे पाते हैं। वही एक परसेंट टॉप वन परसेंट होता है जब हमारे नंबर आ रहे होते हैं। तो अपने आप से यार एक कमिटमेंट करना है कि time table तो बनाऊंगा, कुछ हो ना हो time table ज़रूर बनाऊंगा। और यार इतना ज़्यादा इंप्रूवमेंट आ रहा होगा, मिनिमम बोल रहा हूँ, मिनिमम आपका पाँच से दस परसेंट का नंबर का इंक्रीज आएगा, चाहे आप बोर्ड एग्जाम की बात करो, चाहे हम जेई की बात करें। नेक्स्ट चीज़ के ऊपर आते हैं जो कि है अनाउंस। अनाउंस का मतलब आपके घर में जितने भी लोग हैं, जो मतलब मम्मी पापा हो गए, उन्हें बता दो कि भाई आज मैंने time table बनाया दस घंटे पढ़ूंगा, आज बारह घंटे का time table मैंने बनाया। तो होगा क्या यार, आपका ईगो अब बीच में आ गया है कि यार अब तो करके दिखाना है, अब तो बैठना है मुझे, लोग मेरे को जज कर रहे हैं कि मैं अपनी जुबान का हूँ या नहीं। तो जैसे ही अगर पाँच छः घंटे भी है ना, मम्मी आ जाएगी, हाँ बोलने आया था दस ग्यारह घंटे, देख क्या घूम रहा है, बात कर रहा है दोस्तों से। तो वो मम्मी का यार बहुत एक इंपॉर्टेंट रोल होता है आपकी पढ़ाई के अंदर, वो मॉनिटर करती रहती हैं। और वही मैं कारण है कि सुबह मम्मी उठी हुई होती हैं, सारे मील्स आपको दे सकती हैं, तो आप पे एक अच्छा आपका ट्रैक रहता है, कैमरे की तरह मम्मी आप पे रखती है। और जब मील्स की बात आई रही है, एक और पॉइंट जो यहाँ पे मेंशन नहीं है, कभी भी अपना पेट यार सौ परसेंट नहीं भरना है। और मतलब वो बंदा तो बिल्कुल नहीं बनना कि भाई डेढ़ सौ प्रतिशत खा लिया, तीन रोटी की भूख थी, चार रोटी खा गए, पाँच खा गए, दही खा के सो रहे हैं दोपहर में, नहीं। हमेशा स्टूडेंट लाइफ में यार जब आपको कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो, सेवेंटी फाइव परसेंट खाओ, अपना पेट खाली रहना चाहिए थोड़ा, बार बार खा लो, मम्मी बना के देंगी, हमारी इंडियन मदर हम बार बार देंगे, तुम बोलो तो होता क्या है, जब ज़्यादा खाना खा लेते हैं दिमाग की ऑक्सीजन पेट में डाइजेशन के लिए चली जाती है, फिर हमें नींद आ रही होती है, तो इट्स बेटर कम खाना खाएं, ठीक है। नेक्स्ट चीज़ के ऊपर आते हैं एनवायरनमेंट आइसोलेशन। एनवायरनमेंट आइसोलेशन मतलब जिस भी कमरे में आप पढ़ रहे हो यार, वो अब आपका एनवायरनमेंट है, वो आइसोलेशन ज़रूरी है। एक बाउंड्री बना लो लक्ष्मण रेखा की, इसके अंदर कोई नहीं आएगा। इसका मतलब नहीं है कुंडी लगा के बैठ जाओ, मम्मी मारेगी, ठीक है। गेट खुला रखना है जैसे मम्मी आके देख सके कि पढ़ रहे हैं नहीं पढ़ रहे। पर छोटे भाई बहनों को बोल दिया कि यार शोर मत मचाओ, बाहर रहो। मम्मी पापा को बोल दिया कि भाई अगर युद्ध करना है तो घर के बाहर जाके युद्ध करें। ये एक ऐसा समय है जब आपको पढ़ना है। घर में अगर टीवी चलता है तो बोलो कि भाई कनेक्शन काटें, ठीक है। आज के दिन कौन टीवी देखता है, ठीक है। और पर फिर भी कहीं से नॉइस वॉइस डिस्ट्रैक्शन आती है, आपको लगता है कि यार ये लोग, इनकी वजह से मैं डिस्ट्रैक्ट हो रहा हूँ, तो बोलो, शेयर करो कि यार प्लीज़ इस चीज़ को हटाओ। एनवायरनमेंट का मतलब यार यहाँ पे ये भी है, जब भी आप पढ़ने बैठो अपना एक एरिया बना लो कि यार ये मेरी टेबल कुर्सी है, इस पे जब मैं बैठ रहा हूँ तभी पढ़ रहा हूँ। बेड पे अगर आप यार पढ़ रहे हो, ठीक है, सर्दी में मज़ा आता है रजाई के अंदर घुसने में, पर नींद भी बहुत प्यारी आती है, तो आपको वहाँ पे बैठना है। एटलीस्ट डबल यार आपकी प्रोडक्टिविटी हो जाती है जब आप कुर्सी पे बैठते हो तो। तो वहाँ बैठे, साथ में अपना एक टेबल लैंप रखें, जब भी पढ़ें उसको ऑन करें, जब नहीं पढ़ रहे हो ऑफ कर दो उसको। जब थक रहे हो तो यार कुर्सी छोड़ो और अपना वॉक पे चले जाओ थोड़ा, कि रूम में ही अपना इधर उधर वॉक कर लिया, ठीक है, गाने वाने सुन लिए। जब गाने अगर सुन रहे हो, सबसे अच्छा यार जरिया होता है अपने आप को लाइट एंड फील कराने का, साथ में आपने थोड़ी बॉडी हिला ली, ठीक है, एक्सरसाइज भी हो गई। पर गाने यार उस प्रकार के नहीं सुनने की चिकनी चमेली, पता चला जब पढ़ रहे हैं तब भी चिकनी चमेली घूम रहा है दिमाग में। मैं यार यूजुअली जो करता हूँ, अगर आपके लिए वर्क करे तो देख लेना, मैं ऐसे गाने सुनता हूँ जिनके लिरिक्स से मुझे समझ नहीं आते, पता नहीं कौन से देश के होते हैं। तो मेरी playlist में हार्डली कोई बॉलीवुड या मतलब इस टाइप के गाने आपको दिखेंगे, सारे बीट्स वाले गाने की अच्छी बीट हैं, तो आप इंजॉय करते हो, रिलैक्सेशन फील होता है आपको। नेक्स्ट चीज़ के ऊपर आते हैं, सॉरी नेक्स्ट चीज़ के ऊपर आते हैं, वो ये है, ये साइंटिफिकली यार प्रूवन फैक्ट है कि अगर यार मान लो कोई बच्चा है जिसकी बिल्कुल भी सिटिंग कैपेसिटी नहीं है, हमारा यार मिनिमम फोकस स्पैन होता है 25 मिनट। 25 मिनट के बाद हमारा यार इधर उधर मन भटकने लग जाता है। फॉर एवरी 25 मिनट स्टडी 5 मिनट का रेस्ट। धीरे धीरे आप अपनी सिटिंग कैपेसिटी बढ़ा सकते हो। अगर आप 50 मिनट कल को पढ़ाई करते हो तो 10 मिनट का ब्रेक, ढाई घंटे अगर आप पढ़ाई कर रहे हो तो आधे घंटे का ब्रेक। यही आपको यार पढ़ाई के दौरान प्रपोर्शन रखना है अपने रेस्ट टाइम का। ऐसा नहीं कि एक घंटा पढ़ाई एक घंटा रेस्ट, दो घंटा पढ़ाई दो घंटा रेस्ट, वो यार अब समय नहीं है हमारे पास। लास्ट के चार पाँच महीने आ गए हैं, अब भागना पड़ेगा। जितना अंदर है फुल पोटेंशियल मार दो, ट्रस्ट में रिग्रेट नहीं करोगे। अगले चार से पाँच महीने बहुत एक मेजर रोल प्ले करने वाले हैं। जो मम्मी पापा आपको बार बार पुश कर रहे हैं उसको यार गलत वे में नहीं लेना कि यार ये मेरे को पता नहीं क्यों डांटते रहते हैं, मेरे को समझते क्यों नहीं। वो समझ रहे हैं, भला चाहते हैं, इसलिए ही आपको धक्का दे रहे हैं। बेस्ट दे यार अपना, नंबर कितने आएंगे वो नहीं पता, पर अपने साथ ऑनेस्ट रहे, कंसिस्टेंट रहे, वो इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट चीज़ के ऊपर आते हैं, लॉन्ग आवर की सिटिंग रखनी है। ऐसा नहीं कि यार आधे पौने एक घंटे की सिटिंग रख रखी है, बार बार गैप्स दे रखे हैं, उसमें फ्लो नहीं बनता है। जब भी अपनी एक बार कुर्सी पे बैठ गए मिनिमम दो घंटे तक तो आप मुझे कोई नहीं उठा सकता। पानी अपना बगल में रख लो, भूख लगती है तो काजू बादाम आगे रख लो, पर खाना वहीं मंगवा लो, पर दो घंटे से कम की सिटिंग हमारी नहीं होनी चाहिए। दिन में यार अगर आपका स्कूल चलता है तो मैंने तीन सिटिंग रखी है, दो दो थी तीन, सात घंटे की पढ़ाई है आपकी है। अगर आपका वीकेंड्स है तो चार सिटिंग मैंने रखी है, दो दो तीन तीन, दस घंटे की ये पढ़ाई है। अब यार इसमें आप ज़्यादा भी कर सकते हो, मैंने मिनिमम टाइम दिया है। जैसे कि कुछ सब्जेक्ट होते हैं English जैसे, आपका प्री बोर्ड आ रहा है, आपने यार आधा आधा घंटा हर दिन दे दिया, दो घंटे तो नहीं पढ़ते English को, हर दिन आपने एक चैप्टर निकाल दिया। हमने पूरी playlist वगैरह बना रखी है अपनी कक्षा चैनल के ऊपर, हर एक चैप्टर सारी की सारी राइटिंग स्किल्स आपको दे रखी हैं, दस दस पंद्रह मिनट की वीडियो, समरी मिलेगी, लाइन बाय लाइन रीडिंग है, सारी चीज़ें यूटिलाइज करो, रिसोर्सेज सारे हैं ऑनलाइन, जहाँ से भी पढ़ते हो पढ़ो, पर पढ़ो ज़रूर, ठीक है। ग्रेट, नेक्स्ट चीज़ के ऊपर आते हैं। अब यार इसके अंदर किसी के अंदर श्रद्धा है तो भाई उस घंटे वो अपने बढ़ा भी सकता है, ठीक है। मैंने यहाँ पे अपना एक मिनिमम दिया है कि इतना तो होना, स्कूल के अंदर जैसे जाते हो कोई पढ़ाई थोड़ा ना होती है आजकल, तो वो आपने वहाँ से एक एक दो दो घंटे निकाल लिए, वहाँ पे अपनी कोचिंग की चीज़ें रिवाइज कर ली। नेक्स्ट चीज़ के ऊपर आते हैं यार, ईट that frog. ये यार मेरे को बहुत प्यारा कॉन्सेप्ट लगता है, ये किताब का नाम है। इसके अंदर यार ये लिखा जाता है कि आपके जो सबसे इंपॉर्टेंट काम होते हैं दिन के, वो आपको सबसे पहले करने हैं। कभी कभी होता है ना यार, अरे यार मंडे टेस्ट है आ रहा है उसके लिए पढ़ना है, पर अभी नहीं पढ़ूंगा, अभी अपना कोचिंग का कर लेता हूँ, उसको मैं दोपहर को स्टार्ट करूँगा, फिर उस अरे यार नहीं शाम को करूँगा, अच्छा यार रात को करूँगा, पता चला कर ही नहीं रहे। ये ही कहता है कि यार अच्छा जो सबसे इंपॉर्टेंट काम है जिसमें हम सबसे ज़्यादा वो पहले करना है, उसके बाद उससे लेस इंपॉर्टेंट, उसके बाद उससे आदमी यार लाइफ में हम प्रायोरिटाइज अगर चीज़ों को नहीं करेंगे तो आप समय भी नहीं दोगे। अगर आप प्रायोरिटी किसी को नहीं दे रहे हो, लिख के दो या मेंटली दो, तो यार आप उसे समय भी नहीं दे रहे होगे, ये एक फैक्ट है, राइट। आगे चलते हैं, आगे कुछ नहीं है। तो अभी तक यार मैं आपको दोबारा बता देता हूँ, आप में से दो टाइप के बच्चे होंगे। एक जो रात को यार कितने बजे सो जाएंगे, एक बजे सो जाओगे, ठीक है, और उठोगे कितने बजे? यार ये मैं फैक्ट बता रहा हूँ, ट्रायल टेस्टेड। आपका मन करेगा भैया नहीं रात को पढ़ाई अच्छी होती है, आपको भी पता है आप इतना ट्राई कर चुके हो, कोशिश करके देखो एक बार सुबह उठने की, तीन चार दिन उसे एग्जीक्यूट करो, आपको खुद फील होगा कि यार हाँ दिन में बेटर जा रहा है। एटलीस्ट जब आप स्टूडेंट बारहवीं तक के हो, कॉलेज में जाके यार इतनी पढ़ाई इंपॉर्टेंट नहीं होती, बच्चे रात को बैठ के कोड वोड कर रहे होते हैं, थोड़ा रिलैक्स हो जाता है फिर भी, पर स्कूल में नहीं, हम अभी टीनेजर हैं, अपना ऊपर इतना कंट्रोल नहीं है, मम्मी का मॉनिटरिंग ज़रूरी है अभी, राइट, पेरेंट्स का ज़रूरी है। तो अगर आप एक बजे यार सोते हो तो आपने यार अपनी सात आठ घंटे की नींद अपनी ले ली और सुबह आप सात साढ़े सात बजे उठ रहे हो। दूसरे बंदे होंगे कि यार जो कि जल्दी सो जाएंगे, जल्दी इन द सेंस कि पता चला यार वो नौ साढ़े नौ सो रहे हैं, ठीक है, और यार दस बजे तक सो रहे हैं और फिर सुबह जल्दी उठ गए, आपका पता चला साढ़े चार बजे वो उठ रहे हैं, ठीक है। तो यार ये अब आपको ध्यान रखना है, मैंने रूल्स रेगुलेशंस बता दिए। दिन में आपकी कितनी सिटिंग होनी चाहिए, स्कूल वाले दिन तीन sitting, without school at least चार सिटिंग हो, सात से दस घंटे की पढ़ाई आपकी मिनिमम हो रही हो स्कूल या छुट्टी वाले दिन, ज़्यादा भी कह सकते हो यार बारह घंटे भी, एटलीस्ट आपको आठ घंटे की नींद लेनी है।
लॉन्ग टर्म time table बनाना है और हर दिन का जो आप time table बनाते हो उसमें दो चीज़ें, क्या मैं करूंगा और क्या मैंने रियलिटी में किया, और उन दोनों चीज़ों को आप कंपेयर करो। अपना एक एनवायरनमेंट बना लेना यार, लक्ष्मण रेखा, जिसके अंदर कोई नहीं घुसेगा, वो आपका रूम है। अपना एक लैंप, जब मैं पढ़ूंगा तो वो लैंप ऑन होगा, जब नहीं पढ़ रहा तो वो लैंप ऑफ होगा। सिटिंग मैंने आपको बता दी है, फॉर एवरी 25 मिनट्स 5 मिनट का रेस्ट लेना है। ढाई घंटे पढ़ते हो आपका इतना आधे घंटे का रेस्ट लेना है। 3 घंटे आप पढ़ते हो तो आपने यार कितना 35 मिनट का एक रेस्ट ले लिया। गाने वाने सुनो यार, ठीक है, एक्सरसाइज वगैरह करो, गाने सुनो ऐसे जिनके लिरिक्स समझ में ना आए, जिससे कि मज़ा भी आए और डिस्टर्बेंस भी ना हो। एक्सरसाइज थोड़ा बहुत इंपॉर्टेंट है यार, अपना उठक बैठक पुशअप वगैरह मार ली, हमें कोई हल्क नहीं बनना है, पर अब यार थोड़ा बहुत ब्लड सर्कुलेशन इंपॉर्टेंट है। खाना ज़्यादा नहीं खाना है, एक बार में यार आपने अपना 75% तक पेट भर लिया, बार बार खाओ कोई दिक्कत नहीं है, दिन में 6 बार खाओ, पर एक बार में ज़्यादा हम नहीं खा रहे होंगे। एक बार बैठ गए तो अंगद का पैर है, नहीं उठेंगे 2 से 3 घंटे के लिए। ये चीज़ें ही हैं जो कि यार आपको अलग कर रही होती हैं। और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कि आप time table बना रहे हो। इसमें यार इनफैक्ट मैं तो चाहूँगा मेरे को रोज़ टैग करो, अगर आपको कुछ ऐसा है कि यार मेरा एक ट्रैक बनता रहे। वो जो मैंने अनाउंस वाली चीज़ कही थी मुझे भेजो। लास्ट ईयर यार ये मैंने कहा था अपने स्टूडेंट्स को कि जो भी time table बना रहा है अपना time table मेरे को टैग करके भेज दो, चाहे इंस्टाग्राम पे, टेलीग्राम के तो यार हमने चैनल बना रखे हैं पर वो ग्रुप्स नहीं है, उसमें आप भेज नहीं पाओगे। किसी भी माध्यम से आपको ईमेल करना है आप ईमेल करो, अगर आप इंस्टाग्राम वगैरह दूर रहो इनसे, वैसे भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है ये, पर करो, अनाउंस ज़रूर करो मैं आज इतना करूँगा। और अगर आप यार ये चीज़ 7 दिन के लिए कर पाते हो तो अपने आप को कटप्पा घोषित कर देना। अगर आप ये चीज़ 14 दिन के लिए कर पाते हो तो अपने आप को बाहुबली घोषित कर देना और मुझे टैग कर देना कि भैया 14 दिन हो गए, बैक टू बैक बना रहा हूँ। मेरे को खुद बहुत बढ़िया लगता है यार तुम्हारे वो देख के कि अब अपन बाहुबली है। 14 दिन कर लोगे ना यार तो बस बहुत है। वैसे तो 21 दिन बोलते हैं पर फिर आपको फ़ायदे दिखने लग जाएंगे, थोड़ा थोड़ा आप रोज करने लग जाओगे। लास्ट में यार मैं एक ही चीज़ बोलूँगा कि class 12th का एग्जाम आपका आज तक का सबसे आसान एग्जाम होने वाला है। आपका छठी में कितना आए थे, सातवीं में कितने आए थे, आठवीं में कितने आए थे, दसवीं में कितने आए थे, ग्यारहवीं में कितने आए, प्री बोर्ड में कितने आए, फ़र्क नहीं पड़ता, पर बारहवीं में आज तक के सबसे ज़्यादा नंबर आएंगे, ये एक फैक्ट है, राइट। साथ में यार अगर आपको कुछ पढ़ना वढ़ना है अब तो यार यूट्यूब पे इतना ज़्यादा है, चाहे तुम अपनी कक्षा पे पढ़ो, कहीं और से पढ़ो, जहाँ से पढ़ो, पर पढ़ो ज़रूर और चीज़ों को एग्जीक्यूट करो, राइट। और बस ऐसे ही लगे रहो यार दबा के। तब तक के लिए चलते हैं, see ya, have a good day, bye bye, take care.